यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। जो दृष्टि है इसका मेंटरशिप टेस्ट नंबर यहाँ पर नौ रहेगा, ठीक है। टेस्ट नंबर यहाँ पर नौ है तो इसको यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। जो आठ नंबर तक टेस्ट है वो मैं आपको दिखा चुका हूँ, राइट। नौ नंबर ये रहेगा और जो उसके बाद आएगा अभी दो दिन, अभी क्या है जो मेंटरशिप टेस्ट है दृष्टि के, ये आपके दो दो दिन में ही टेस्ट यहाँ पर कंडक्ट कराए जाएंगे, ठीक है। तो जैसे टेस्ट होंगे मैं आपको यहाँ पर पूरे पूरे टेस्ट यहाँ पर करा दूंगा, ठीक है। पहले क्या होता था, वीक में या टेन डेज में होता था, अभी एग्जाम पास आ रहा है तो क्या है दो से तीन दिन में आपका एक पेपर यहाँ पर हो जाएगा। कहने का मतलब क्या है, एक हफ्ते में आपके तीन पेपर यहाँ पर कंप्लीट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर नौ नंबर टेस्ट देख रहे हैं, उसके बाद दो से तीन दिन बाद मैं आपको दसवां नंबर पेपर भी लेके आऊँगा। तो स्टार्ट करते हैं टेस्ट को, देखते हैं यहाँ से क्वेश्चन क्या है। यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट कर रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है यहाँ से, निम्नलिखित कथनों पर आपको यहाँ पर विचार करना है, ठीक है। परमाणु विखंडन हमेशा एक अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया होती है जो सबसे अधिक मात्रा में ऊर्जा क्या है उत्सर्जित करती है, राइट। पहला आपका गलत हो जाएगा क्योंकि परमाणु विखंडन एक नियंत्रित और अनियंत्रित दोनों विधियों से हो सकता है, ठीक है। क्या है, दोनों विधियों से हो सकता है, इसलिए अनियंत्रित श्रृंखला नहीं है। परमाणु संलयन हमेशा एक नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया होती है जो विखंडन और विखंडन से कम ऊर्जा उत्सर्जित करती है, ठीक है। तो ये क्या होगा, सेकंड वाला यहाँ से आपका वो भी गलत बोल रहा है क्योंकि परमाणु जो आपका संलयन है वह प्रक्रिया होती है जो सौर तार और जो शक्ति प्रदान करती है, ठीक है। इसको पृथ्वी पर नियंत्रित करना चुनौतीपूर्ण रहता है, राइट। तो हमारे यहाँ से सेकंड स्टेटमेंट भी आपका गलत हो जाएगा। जो आपका देखो ये परमाणु बम होता है ये करीब एक हज़ार गुना अधिक शक्तिशाली से यहाँ पर माना जाता है, ठीक है। तो यह भी आपको बात याद रखना है। तो हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, दोनों स्टेटमेंट आपके गलत हैं, डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। परमाणु संयंत्रों में परमाणु विखंडन के दौरान बड़ी मात्रा में ऊष्मा उत्सर्जित होती है। शीतलक उस ऊष्मा को अवशोषित करता है और तापमान में अत्यधिक वृद्धि को रोकता है, ठीक है। इसलिए किसका उपयोग शीतलक के रूप में यहाँ पर किया जा रहा है, आपको ये बताना है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पर सेकंड का हो जाएगा आपका भारी जल, ठीक है। भारी जल क्या होता है, डी टू ओ, ठीक है, ड्यूटेरियम डाई जो ऑक्साइड होता है उसको बोलते हैं। भारी जल का उपयोग अक्सर कुछ प्रकार के जो परमाणु संयंत्र है उसमें न्यूट्रॉनों के धीमा करना है, ठीक है, विखंडन की प्रक्रिया को सुविधाजनक बनाना, राइट, और शीतलक के रूप में भी इसका प्रयोग यहाँ पर किया जाता है, ठीक है। हालांकि इसका जो उपयोग है वो मॉडरेटर के रूप में भी यहाँ पर कर सकते हैं। तो हमारा आंसर यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तीसरा यहाँ से तीसरा स्टेटमेंट है, क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, युग्मों पर विचार करना, सुपर मून, ब्लू मून और आपका ब्लड मून, ठीक है। तीनों घटनाएं आपको बतानी क्या होती है। देखो पहला आपको सुपर मून है, ये आपको क्या होगा, सुपर मून ये बोला पूर्ण चंद्रग्रहण के दौरान चंद्रमा की स्थिति होती है, ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। देखो ये सुपर मून है, एक सुपर मून तब बनता है जब पूर्णिमा पर चंद्रमा अपनी कक्षा में पृथ्वी के करीब आता है, ठीक है, उसके करीब आता है, अर्थात उस स्थिति में, उस स्थिति को दर्शाता है जब चंद्रमा अपनी कक्षा में पृथ्वी से सर्वाधिक निकट होती है, ठीक है। तो ये आपको याद रखने गलत हो जाएगा। सेकंड ब्लू मून क्या होता है, ब्लू मून, ब्लू मून पारंपरिक रूप से एक कैलेंडर माह के जो भीतर होने वाली दूसरी पूर्णिमा को संदर्भित करता है, ठीक है, ये यहाँ पर बोल रहा है, ये तो करेक्ट है हमारा। तीसरा ब्लड मून क्या है, ब्लड मून आपका होता है, ब्लड मून एक शब्द है, ठीक है, ब्लड मून एक शब्द है जिसका इस्तेमाल पूर्ण चंद्र ग्रहण का वर्णन करने के लिए यहाँ पर किया जाता है, ठीक है, ये गलत हो जाएगा। तो दोनों हमारे गलत है, आंसर हमारा सेकंड से सही है, तो केवल एक सही है, केवल एक मतलब एक स्टेटमेंट यहाँ से तीनों में करेक्ट है।
चौथा है ग्रेविटेशनल लेंसिंग जो आपका है, जो कि खगोलीय भौतिकी की एक परिघटना है, ठीक है, इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। नासा ने James Webb space telescope launch किया जो ग्रेविटेशनल लेंसिंग नामक जो प्राकृतिक परिघटना उसका उपयोग करता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, फोर्थ यहाँ से जो हमारा स्टेटमेंट है इसका पहला वाला करेक्ट हो जाएगा। सेकेंड, ग्रेविटेशनल लेंसिंग आइंस्टीन के सामान्य सापेक्षता के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, बात याद रखना है। कोई भी चीज़ देखो, अगर जो काम है साइंस में जो हमारा होता है फिजिक्स में, जो भी कुछ बनता है वो किसके सापेक्ष पर आधारित होता है, ये भी, ये तो आपको इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, क्योंकि ये स्टेटमेंट आपसे पूछ सकता है, राइट, वो भी कोई भी क्वेश्चन हो, राइट। तो क्या होगा, सेकंड हमारा स्टेटमेंट वो भी सही है क्योंकि ये सामान्य सापेक्षता जो सिद्धांत है उस पर आधारित होता है। दोनों बातें करेक्ट हैं, सी हमारे यहाँ से फोर्थ का आंसर हो जाएगा। पांचवा number question, Kuiper belt, Kuiper belt ब्रह्मांड के किस भाग में स्थित है, ठीक है, करेक्ट आंसर है यहाँ से जो पांचवा है इसका हो जाएगा आपका नेपच्यून की कक्षा से जो आगे है वहाँ, ठीक है, तो डी हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि कुइपर बेल्ट बर्फीले पिंडों का एक डोनट के आकार का क्षेत्र होता है जो नेपच्यून की जो कक्षा है उसके बहुत आगे तक यहाँ पर विस्तृत होता है, ठीक है, तो हमारे यहाँ से डी। छठा नंबर, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। उड़ने वाले पक्षी केवल गतिज ऊर्जा होती है, ठीक है, पहला यहाँ से क्या है, छठवें का बोला है इनमें केवल क्या गतिज ऊर्जा होती है, तो पह-, पहला आपका गलत है क्योंकि उड़ने वाले पक्षियों में गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा दोनों यहाँ पर होती है, तो गलत हो गया। जब गेंद को लंबवत ऊपर की ओर फेंका जाता है तो उस स्थिति में स्थितिज ऊर्जा बढ़ जाती है और गतिज ऊर्जा कम हो जाती है, ठीक है। सेकेंड स्टेटमेंट यहाँ से आपका करेक्ट हो जाएगा, ओनली टू करेक्ट है तो आंसर हमारा केवल दो। सातवां नंबर, प्रकाश संश्लेषण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। ये प्रकाश ऊर्जा के रासायनिक ऊर्जा में बद-, परिवर्तन करता है, ठीक है, तो सातवें का क्या हो जाएगा, पहला आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, इसकी दर बैंगनी प्रकाश के अधिकतम, बैंगनी प्रकाश में अधिकतम तथा लाल प्रकाश में न्यूनतम होती है, ठीक है, तो सेकंड स्टेटमेंट आपका गलत है क्योंकि जब पौधे प्रकाश के व्यापक जो वर्णक्रम है उसमें प्रकाश संश्लेषण कर, कर सकते हैं, ठीक है, बैंगनी प्रकाश प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में कम होता है, ठीक है, क्या होता है, कम होता है, तो आपका यहाँ पर ये गलत हो जाएगा। ओनली वन करेक्ट आंसर हमारा एक। आठवां नंबर क्वेश्चन है, जीवों में श्वसन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भोजन का विखंडन नहीं हो सकता है, ठीक है, तो हमारा जो यहाँ से आठवां है इसका आपसे जो पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भोजन के विखंडन को अवायवी जो उपापचय होते हैं उसके रूप में यहाँ पर जाना जाता है, जबकि कोशिकाओं में ऊर्जा के उत्पादन की जो प्राथमिक प्रक्रिया है उसमें आमतौर पर ऑक्सीजन यहाँ पर शामिल होता है। उन स्थितियों में जहाँ ऑक्सीजन दुर्लभ या अनुपलब्ध होता है उसमें कोशिका जो होती है उसमें ऊर्जा उत्पादन के लिए अवायवी जो होती है मार्ग उसका सहारा ले सकती हैं, ठीक है, तो हमारा ये क्या हो जाएगा, आपका गलत हो जाएगा क्योंकि बोला है इनका विखंडन नहीं कर सकता, तो गलत हो गया। सेकंड, मनुष्य को शोषण के लिए नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन की आवश्यकता यहाँ पर होती है, ठीक है। सेकंड यहाँ से क्या हो जाएगा, सेकंड स्टेटमेंट भी आपका गलत होगा क्योंकि ऑक्सीजन कोशिकीय श्वसन के लिए आवश्यक, ठीक है, तत्व है, जहाँ का उपयोग ग्लूकोज ऑक्सीकरण करने के लिए एटीपी जो होता है आपका उसके रूप में यहाँ पर ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए ये किया जाता है, जो विभिन्न कोशिकीय प्रक्रियाओं को शक्ति यहाँ पर प्रदान करता है। तो सेकंड भी आपका यहाँ से गलत हो जाएगा, ठीक है। आंसर हमारा क्या हो जाएगा, एट्थ का डी, क्योंकि दोनों बातें वो करेक्ट बता रहा था।
नौ नंबर, गुरुत्वाकर्षण के तरंगों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला, ये द्विकाल में ऊर्मिकाएं होती हैं, ठीक है, द्विकाल में ऊर्मिकाएं होती हैं, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, नौवें का हमारा पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये ब्रह्मांड में कुछ सबसे भीषण शक्तिशाली प्रक्रिया के कारण ये गुरुत्वाकर्षण की जो आपकी तरंगें हैं उसमें दिक्काल की ऊर्मिकाएं होती हैं, तो ये करेक्ट हो गया। दूसरा, अल्बर्ट आइंस्टीन ने क्वांटम यांत्रिकी के अपने सिद्धांत में गुरुत्वाकर्षण तरंगों के अस्तित्व की भविष्यवाणी की थी, ठीक है। सेकंड क्या हो जाएगा, सेकंड यहाँ से स्टेटमेंट आपका नौवां नंबर है, सेकंड आपका होगा यहाँ से नाइन्थ। सेकंड का देखो यहाँ पर आपका पहला करेक्ट था, ठीक है, दूसरा सेकंड का यहाँ से आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि अल्बर्ट जो आइंस्टीन है उन्होंने वर्ष 1916 में जो सापेक्षता का सिद्धांत है, ठीक है, उसमें गुरुत्वाकर्षण तरंगों के अस्तित्व की भविष्यवाणी की थी। अगला देखते हैं दसवां नंबर, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। ये वे पदार्थ हैं, सॉरी, वे पदार्थ ऊष्मा के अपने अंदर आसानी से गुजार गुजार देते हैं जो ऊष्मा के सुचालक होते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ से दसवें का आपका यहाँ से जो पहला स्टेटमेंट वो करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ऊष्मा को अपने अंदर से आसानी से गुजार देते हैं कुछ पदार्थ जो ऊष्मा के सुचालक होते हैं। वे पदार्थ जो ऊष्मा को आसानी से अपने अंदर से गुजरने नहीं देते हैं ऊष्मा के कुचालक होते हैं, ठीक है। सेकंड भी आपका सही है, दो नंबर स्टेटमेंट से सी यहाँ से आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। देखते हैं ग्यारह नंबर को, हीरा, ऑप्टिकल फाइबर, एंडोस्कोप और आपका मृग तृष्णा, इनमें से कितने जो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के उपयोग हैं, ठीक है, अनुप्रयोग है। करेक्ट आंसर यहाँ से हमारा जो ग्यारह है इसका हो जाएगा ये सभी हीरा, ऑप्टिकल फाइबर, एंडोस्कोप और आपका मृग तृष्णा, ये सभी आपके परावर्तन जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन उसके अनुप्रयोग हैं, ठीक है। देखो पूर्ण आंतरिक परावर्तन जो होता है ये घटना जब घटित होती है जब गैस सघन माध्यम में यात्रा करने वाला जो आपका प्रकाश है क्रांतिक कोण में अधिक कोण पर और जो कम सघन माध्यम की सीमा में टकराता है, ठीक है। तो इस कोण में क्या है, प्रकाश पूर्णतः सघन माध्यम से ही परावर्तित हो जाता है, इसे पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहते हैं, ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन, प्रकाश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। मानव नेत्र द्वारा अनुभव किए गए प्रकाश की माप को प्रकाश मिति कहा जाता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा बारह का यहाँ से पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, ज्योति तीव्रता का एसआई का मात्रक होता है कैंडेला, ठीक है। सेकंड यहाँ से स्टेटमेंट आपका ये भी करेक्ट है, क्योंकि ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक आपका कैंडेला होता है, जो किसी दिशा में ज्योति की वह तीव्रता है जो आवृत्ति की 540 इंटू दस सौ बारह, ठीक है, 540 इंटू दस सौ बारह जो हर्ट्स है उसको एक वर्णी एक वर्णी विकिरण के स्रोत को उत्सर्जित होती है, ठीक है। तो उसी दिशा में उसकी विकिरणता तीव्रता जो होती है उसको यहाँ पर इसकी कैंडेला कहते हैं, ठीक है। तो कैंडेला इसका मात्रक होता है। दोनों स्टेटमेंट सही, सी हमारा यहाँ से इसका आंसर हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। पहला ऐसा स्टेटमेंट है, चिकित्सा के उपकरणों को रोगा रोगाणुरहित करने में, ठीक है। दूसरा क्या है, चिकित्सा को चिकित्सा में ट्रेसर के रूप में, रेडियोथेरेपी में, संचार में, ठीक है। इनमें से बोले कितने अनुप्रयोग जैसे तेरह नंबर क्वेश्चन है, इसमें बोल रहा है चिकित्सा के उपकरण रोगाणु रहित करने में, ठीक है। दूसरा है चिकित्सा में ट्रेसर के रूप में, रेडियोथेरेपी के रूप में और संचार में, इनमें से कितने अनुप्रयोग गामा किरणों के उपयोग में यहाँ से किए जाते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहाँ से हमारा थर्टीन है, इसका हो जाएगा आपका केवल तीन, ठीक है। केवल तीन मतलब इसमें जो तीन स्टेटमेंट है वो आपके करेक्ट हैं, जैसे कि चिकित्सा को रोगाणु रहित करने में, इनके ट्रेसर के रूप में ये, और संचार में आपका यहाँ पर ये नहीं है, ठीक है। तो इसका हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ओनली तीन। फोर्टी नंबर, न्यूटन की गति के प्रथम नियम के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन आपका सही है यहाँ से, ठीक है। तो हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्टीन का। अब बी नंबर जो स्टेटमेंट है, विराम अवस्था में कोई वस्तु तब तक विराम अवस्था में रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल नहीं लगाया जाए। कौन सा है, न्यूटन का प्रथम नियम है। आपसे भी आपसे सीधे से ये स्टेटमेंट दे देगा, बोलेगा कौन सा नियम है न्यूटन का, ठीक है। तो आपको ये याद रखना है, राइट। तो न्यूटन का जो पहला नियम है इसका आपका जड़त्व का नियम भी इसको बोलते हैं, ठीक है। अगला देखते हैं पंद्रह नंबर, जब कोई वस्तु पृथ्वी की सतह के निकट स्वतंत्र रूप से गिरती है तो निम्नलिखित में से क्या स्थिर रहता है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से फिफ्टी का हो जाएगा, फिफ्टीन का हो जाएगा आपका बी, गुरुत्वाकर्षण के कारण यहाँ पर क्या है, ये स्थिर रहता है, ठीक है। बी यहाँ से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण जो होता है वो। अप्रद खाद्य श्रृंखला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। ये मृत कार्बनिक पदार्थ से आरंभ होती है, राइट। पहला स्टेटमेंट ये बोल रहा है, तो क्या होगा यहाँ से पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दूसरा, दूसरा यहाँ ये अपघटक मुख्य रूप से कवक और बैक्टीरिया से बना होता है, ठीक है। तो क्या होगा, सेकंड स्टेटमेंट भी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तीसरा स्टेटमेंट यहाँ से, इन्हें मृतो, मृतपोषी या पूर्तजीवी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट भी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तो तीनों स्टेटमेंट हमारे इसके करेक्ट आंसर हमारा सी हो जाएगा यहाँ से, जो अपरत खाद्य श्रृंखला है उसके बारे में। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है, इसमें बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि छोटी आंत में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा टूटने में सहायक एंजाइम यहाँ पर स्रावित करती है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से सेवनटीन का आपका हो जाएगा अग्न्याशय, ठीक है। अग्न्याशय आमाशय में यकृत और छोटी जो आंत है उसके पास जो छः इंच लंबी एक क्या ग्रंथि होती है, ठीक है। ये महत्वपूर्ण हार्मोन और एंजाइम स्राव जो स्राव है उसको क्या है नियंत्रित करती है। इसके बिना क्या शरीर की कोई महत्वपूर्ण जो प्रणाली है उसको ठीक से संचालित नहीं कर पाता है, ठीक है। अग्नाशय जो शारीरिक कार्य है उसमें दोहरी भूमिका निभाता है, राइट। तो आपको ये याद रखना है, एक तो आपका दोहरी भूमिका कैसे निभाता है, एक तो आपका अंतःस्रावी जो तंत्र है उसके रूप में और एक आपका बहिःस्रावी ग्रंथ में। तो हमारा बी यहाँ से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखो अंतःस्रावी मैंने बताया दो, आपको अंतःस्रावी बताया, बाह्यस्रावी बताया, ठीक है। तो अंतःस्रावी का भी दो भाग हैं, एक आपका इंसुलिन, दूसरा आपका ग्लूकगॉन, ठीक है। इनमें क्या है, ये प्रणाली होती है दोनों, ठीक है। अठारह नंबर, मार-, मार्शल आर्ट रूपों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। कराली पयट्टू मानव शरीर के प्राचीन ज्ञान पर आधारित एक मार्शल आर्ट है, ठीक है। तो एटीन का यहाँ से हमारा जो पहला स्टेटमेंट है वो करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, सिलंबम, सिलंबम एक मार्शल आर्ट है जिसमें हथियारों का उपयोग की अनुमति होती है, ठीक है। सेकंड क्या होगा, सेकंड भी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तीसरा, इसका एक मार्शल आर्ट है जो आंध्र प्रदेश से संबंधित है, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट ये आपका गलत होगा क्योंकि ये कश्मीर है उससे संबंधित होगा, ना कि आपका ये आंध्र प्रदेश है। दो हमारे करेक्ट आंसर हमारा बी यहाँ से हो जाएगा 18 का। 19 नंबर क्वेश्चन, लोकगीत संगीत, लोक संगीत के संबंध संबंध में निम्नलिखित कथन पर आपको विचार करना है। ठुमरी मिश्रित सरल रागों पर यहाँ पर क्या होता है, आधारित होता है, ठीक है। तो पहला यहाँ से आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, टप्पा की उत्पत्ति उत्तर पश्चिम भारत के ऊँट सवारों के लोकगीतों से हुई थी, ठीक है। सेकंड क्या हो जाएगा, सेकंड यहाँ से आपका वो भी करेक्ट है, टप्पा के बारे में भी, ठीक है। टप्पा ठुमरी दोनों आपके करेक्ट हैं। गजल क्या है, एक छोटी कविता है जिसमें तुकबंदी वाले दोहे होते हैं, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट भी आपका करेक्ट है। तीनों हमारी भाषाएं मतलब स्टेटमेंट करेक्ट है, तो आंसर हमारा हो जाएगा 19 का सी। 20 नंबर, भारत के महान राष्ट्रवादी साहित्य के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने अंधेर नगरी और भारत दुर्दशा नाटक यहाँ पर लिखे थे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पहला यहाँ से आपका पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, बंकिम चंद्र चटर्जी ने आम लोगों में जागरूकता बढ़ाने के लिए बांग दर्शन पत्रिका क्या आरंभ की थी, ठीक है। तो ये भी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो दोनों हमारी बातें सही है, सी हमारा 20 का यहाँ से आंसर हो जाएगा, ठीक है। 21 नंबर देखते हैं। 21 है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। तोलपावा कुथु, थोल बोम, बोम्मलाटा और आपका रावण छाया, पावा कुथु, इनमें से कितने छाया कठपुतली के रूप हैं, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से 21 का आपका हो जाएगा तीन सिर्फ हैं आपके, ठीक है। कौन कौन से, एक आपको छाया पुतली चमड़े को जो काट कर है उसको बनाया जाता है, ठीक है, जो कि समतल होती हैं, ये आपको याद रखना है। छाया कठपुतली को स्क्रीन के पीछे प्रकाश के साथ दर्शाया जाता है, जिसे स्क्रीन के सामने बैठे दर्शकों के लिए रंगीन छाया यहाँ पर निर्मित होती है, ठीक है। ये कठपुतलियाँ जो क्या उड़ीसा, केरल, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, ये सब में पाई जाती हैं, राइट। भारत में छाया कठपुतली के उदाहरण जैसे कि आपके छाया कठपुतली के एग्जाम्पल है आपके, जैसे कि आपका हो जाएगा तोगालू, ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है, तोगालू हो गया। उसके बाद गोयमबेट्टा हो गया, ठीक है, गोयमबेट्टा। उसके बाद क्या आएगा, थोला बेमाटा बेमलाटा हो गया, ये जो समय आपको बताया, ये कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश की है, राइट। रावण छाया, रावण छाया आपका कहाँ की, उड़ीसा की होगी, ठीक है। और आपका क्या है, जो तोल पावा कुथु है, ठीक है, ये ये जो लिखा है तोल पावा कुथु है। आपका जो चौथा है पावा कुथु, ये नहीं होगा, तोल पावा कुथु होगा, ठीक है। तो तीन हमारे स्टेटमेंट इसके करेक्ट हैं। बाईसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। मेलों एवं उत्सवों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। मरक, मकर विलक्कू, ठीक है, मकर विलक्कू उत्सव सबरीमाला मंदिर में मकर संक्रांति के आयोजित होने वाला एक वार्षिक उत्सव है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो इसका पहला स्टेटमेंट आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा 22 का। सेकंड नंबर, बथुकम्मा केरल में मनाया जाने वाला एक रंगीन पुष्पों का उत्सव है, ठीक है। सेकंड आपका गलत हो जाएगा क्योंकि ये तेलंगाना में मनाया था ना कि केरला में, तो आपके ओनली वन करेक्ट है। 23, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। ज्ञानपीठ पुरस्कार उत्कृष्ट साहित्य उपलब्धि के लिए यहाँ पर क्या प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पहला यहाँ से स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, सरस्वती सम्मान की स्थापना के लिए बिरला फाउंडेशन फाउंडेशन द्वारा यहाँ पर की गई थी, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट ये भी आपका करेक्ट है, दोनों बातें सही है, सी हमारा आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। देवराय प्रथम के समय अब्दुल रज्जाक ने विजयनगर साम्राज्य का यहाँ पर क्या दौरा किया था, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पहले आपका यहाँ से गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अब्दुल रज्जाक फारसी जो आपके तिरुमिट थे उसमें इतिहासकार विद्वान था जिसने देवराय द्वितीय के शासनकाल में विजयनगर का कि प्रथम के। सेकंड, इब्न बतूता ने अरबी में हिरला सॉरी रिहला नामक क्या यात्रा वृत्तांत लिखा था, ठीक है। तो सेकंड यहाँ से हमारा ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ओनली दो करेक्ट आंसर हमारा बी। अगला है ट्वेंटी फाइव, भक्ति संतों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। एक नाथ सूफी रहस्यवाद और वेदांत दर्शन से प्रभावित वरकत वारकरी संत थे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ से, पहला आपका स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, चैतन्य महाप्रभु बंगाली हिंदू संत और गौड़ी वैष्णववाद परंपराओं के मुख्य प्रस्तावक थे, ठीक है। सेकंड क्या हो जाएगा, सेकंड आपका करेक्ट होगा। दोनों हमारे स्टेटमेंट करेक्ट है, सी हमारा यहाँ से क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव का। ट्वेंटी सिक्स नंबर देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। हाइड्रोजन बम नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर क्या है, आधारित होता है, ठीक है। पहला यहाँ से स्टेटमेंट आपका क्या हो जाएगा, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि हाइड्रोजन बम जिसे एटम बम भी कहा जाता है, अत्यधिक विस्फोटक शक्तिशाली वाला हथियार होता है जिससे विस्फोट विस्फोट प्लूटोनियम या यूरेनियम जैसे भारी तत्व नाभिक से यहाँ पर विखंडन या विभाजन के दौरान यहाँ पर इसमें ऊर्जा जो निर्मित होती है उसके दौरान यहाँ पर ये किया जाता है, ठीक है। जबकि हाइड्रोजन बम परमाणु संलयन के सिद्धांत पर काम करता है, ना कि विखंडन पर। आपका अगला है मैनहट्टन प्रोजेक्ट एक शोध कार्यक्रम था जिसने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान पहले परमाणु बम निर्माण में यहाँ पर क्या प्रमुख भूमिका निभाई थी। सेकंड आपको यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ओनली दो करेक्ट है, बी हमारे यहाँ से आंसर हो जाएगा। Twenty seven, acquired acquired immunodeficiency syndrome AIDS है, उसके संदर्भ में आपको विचार करना है। ये human immunodeficiency virus HIV के कारण होता है जो समय के साथ प्रतिरक्षा प्रणाली को दुर्बल कर देता है, ठीक है। तो नॉर्मली जब आपको पता ही होगा, राइट। तो हमारा क्या हो जाएगा, पहला यहाँ से स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। Anti retroviral therapy A R T AIDS के लिए एक चिकित्सा उपचार है जो एच आई जो शरीर में एच I we के जो प्रतिकृति होती हैं उसकी प्रभावी ढंग से यहाँ पर उपचारित कर सकता है, राइट। सेकंड यहाँ पर क्या हो जाएगा, सेकंड स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दोनों बातें हमारे इसकी करेक्ट हैं, क्योंकि मानक उपचार में जो दवाएं हैं उसका संयोजन होता है जिसे अक्सर अत्यधिक सक्रिय एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी या हार्ट, ठीक है, H double A R T HAART भी यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है। आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछ लेगा H double A R T क्या है, अभी न्यूज़ में था तो किससे संबंधित है, ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। तो हमारे क्या है जो ट्वेंटी सेवन है इसका हमारा दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो सी हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
अगला देखते हैं ट्वेंटी एट नंबर, निम्नलिखित पर आपको विचार करना है। मेडिरेक, मोबाइल टेक, पेंट, पैकटेक और स्पोर्ट्रेक, ठीक है, ओकोटेक और आपका प्रोटेक, ये क्या है, ठीक है, ये क्या है तो आपके देखते हैं यहाँ पर। उपयुक्त उपयुक्त में से कितनी तकनीकें वस्त्र के अनुप्रयोग हैं, वस्त्र के अनुप्रयोग में से कितनी तकनीकें हैं, करेक्ट आंसर हमारा ट्वेंटी एट का हो जाएगा सभी छः, जितनी छः थी वो सभी क्या है हमारी वस्त्र की यहाँ पर जो वस्त्र के अनुप्रयोग की तकनीकी हैं, ठीक है, ये सभी छः, ठीक है। अगला देखते हैं twenty nine number question, vanadium redox flow battery के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। पहला, ये एक प्रकार की रिचार्जेबल फ्लो बैटरी जो वेनेडियम आयनों से सक्रिय सामग्री के रूप में नियोजित करती है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा यहाँ से ट्वेंटी नाइन का हमारा पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, वेनेडियम में ऑक्सीकरण के कई चरण यहाँ पर शामिल होते हैं, राइट। सेकंड स्टेटमेंट आपका करेक्ट होगा, दोनों बातें इसके करेक्ट है, आंसर हमारा सी यहाँ से हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वेनेडियम में आपके चार चरण होते हैं, ठीक है, कितने होते हैं, चार चरण में से वेनेडियम एक अलग विद्युत आवेश होता है और इसके लिए इसका उपयोग ऊर्जा भंडारण के लिए उत्प्रेरक रूप में करते हैं। Thirty number, scrub typhus, scrub typhus रोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। स्क्रब टाइफस, जिसे बुश टाइफस भी यहाँ पर कहा जाता है, एक विषाणु जनित रोग है, ठीक है। पहला आपका क्या हो जाएगा, पहला गलत हो जाएगा, क्योंकि ये रोग ओरिएंटिया, ओरिएंटिया, ठीक है, ओरिएंटिया त्सुत्सुगामुशी, ठीक है, नामक जीवाणु के कारण होता है, ना कि वायरस के कारण। ये संक्रमित चिगर्स, लार्वा, माइटस को काटने से लोगों को फैलता है। सेकंड आपका करेक्ट है, तो हमारा आंसर बी हो जाएगा यहाँ से। Thirty one, partnership for global infrastructure investment PGII पहल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। ये विकासशील देशों में बुनियादी और संरचना संबंधित परियोजना है, उनको वित्त पोषित करने के लिए यहाँ पर जी ट्वेंटी देशों का एक सहयोगात्मक प्रयास है, ठीक है। पहला आपका यहाँ से क्या हो जाएगा, गलत है, क्योंकि partner for global infrastructure investment था जी सेवन, ना कि आपका जी ट्वेंटी का। ये चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के विकल्प के रूप में कार्य करता है, ठीक है। सेकंड क्या होगा, सेकंड स्टेटमेंट आपका यहाँ से करेक्ट होगा। तीसरा, यह पहल ऋण दे, ऋण के बजाय दान पर बल देती है, जिससे प्राप्तकर्ता देशों को लाभ होता है, ठीक है। तीसरा गलत है, क्योंकि दान के स्थान पर क्या है, ऋण पर बल देता है, इसका जस्ट अपोजिट बता रहा है, तो ये भी गलत है। हमारा आंसर सिर्फ एक करेक्ट है यहाँ से, ठीक है, दो गलत है, एक करेक्ट, आंसर हमारा केवल एक हो जाएगा यहाँ से, केवल एक मतलब एक स्टेटमेंट तीनों में करेक्ट है। थर्टी टू, वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। यहाँ से पहला स्टेटमेंट है, पहला यहाँ से स्टेटमेंट बोला है, भारत की भारत की आज़ादी के बाद भारत सरकार द्वारा इसे एक स्वायत्त निकाय के रूप में स्थापित किया गया था, ठीक है। तो क्या हो जाएगा थर्टी टू का पहला यहाँ से स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि ये उन्नीस सौ बयालीस में जो है स्थापित की गई थी, ना कि आज़ादी के बाद। ये भारत में सबसे बड़े अनुसंधान विकास संगठन के रूप में उभरा था, ठीक है। तो सेकंड यहाँ से आपका करेक्ट हो जाएगा।
भारत केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री सी एस I R के पदेन अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट आपका गलत है, क्योंकि सी एस I R के जो पदेन अध्यक्ष होते हैं भारत का प्रधानमंत्री होता है, ठीक है। तो ये ओनली वन करेक्ट है, ये हमारा यहाँ से आंसर हो जाएगा। थर्टी थ्री, हाल मार्किंग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। वर्तमान में केवल स्वर्ण और चांदी को ही हाल मार्किंग के दायरे में लाया गया, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका पहला यहाँ से स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वर्तमान में दो कीमती धातुएं जो स्वर्ण और चांदी, इनको हाल मार्किंग के लिए यहाँ पर दायरे में रखा गया, तो पहला करेक्ट हो गया। दूसरा, स्वर्ण में अनिवार्य हाल मार्किंग केवल तेईस और चौबीस कैरेट स्वर्ण के आभूषणों कलाकृति पर यहाँ पर लागू होती है, ठीक है। सेकंड क्या होगा, सेकंड आपका गलत होगा, क्योंकि यहाँ पर दो बताए गए थे, मतलब दो धातुएं जो इसमें होगी, ठीक है। तो उसमें से हमारा सेकंड वाला स्टेटमेंट गलत होगा, क्योंकि अनिवार्य हालमार्किंग आदेश चौदह, अठारह और बाईस कैरेट के स्वर्ण आभूषणों में यहाँ पर लागू होंगे, ये गलत हो जाएगा। भारतीय मानक ब्यूरो बी I S सभी हॉलमार्क वाली वस्तुओं को एक हॉलमार्किंग यूनिक आईडी नंबर क्या है प्रदान करता है, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट यहाँ से आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, तीसरा करेक्ट हो जाएगा। हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ से, हमारा आंसर यहाँ से हो जाएगा दो करेक्ट है तो आंसर हमारा केवल दो, ठीक है। थर्टी फोर नंबर देखते हैं, फड़ीगिरी कलाकृति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। इसी अक्सर सांप की फन, ठीक है, सांप के फन की पहाड़ी के रूप में भी यहाँ पर जाना जाता है, ठीक है। इसकी आरंभिक जो प्रमाण है तमिलनाडु में प्राप्त हुए हैं, राइट। तो थर्टी फोर का क्या हो जाएगा यहाँ से, थर्टी फोर का जो पहला स्टेटमेंट है ये आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसे अक्सर सांप की फन की पहाड़ी में कहा जाता है, जो कि हैदराबाद से लगभग एक सौ पचास किलोमीटर दूर छोटा सा गांव है, जिसे बौद्ध धर्म की जो महत्वपूर्ण ऐतिहासिक जो यहाँ पर आध्यात्मिक महत्व है वहाँ से, ठीक है। तो हमारा यहाँ से पहल, पहला स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, तमिलनाडु नहीं होगा वो, राइट, हैदराबाद था। दूसरा, यह बुद्ध के दैवीकरण एवं बौद्ध प्रथाएं जो हैं उसमें संत घोषणा के अनुष्ठानों की ओर संक्रमण का यहाँ पर प्रदान करता है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ से आपका ये करेक्ट होगा, तो ओनली दो करेक्ट है, आंसर हमारा यहाँ से बी हो जाएगा। थर्टी फाइव, बाजरा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। ये शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में सहित प्रतिकूल परिस्थिति के प्रति अपनी आघात सहन सहनीयता के लिए यहाँ पर जाना जाता है, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ से जो पहला स्टेटमेंट इसका ये आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, ये एक सूखा सहिष्णु फल, सहिष्णु फल है जिसकी कृषि भारत और अफ्रीका व्यापक रूप में क्या की जाती है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा सेकंड यहाँ से स्टेटमेंट आपका ये भी करेक्ट हो जाएगा। तीसरा, दक्षिणी भारत में की मृदा इसकी कृषि के लिए उपयुक्त नहीं है, ठीक है। तीसरा स्टेटमेंट आपका गलत है, क्योंकि यहाँ पर जो विभिन्न प्रकार की मृदा है इसके लिए बाजरा की जो अनुकूलिता है, ठीक है, इसमें प्रतिकूल परिस्थितियों के लिए इसकी प्रतिरोधक क्षमता वैश्विक कृषि में इसको महत्व को बढ़ावा देता है, ठीक है। वैश्विक कृषि मतलब हाँ, जितना ज़्यादा ग्लोबल होगा वो ग्लोबलाइजेशन के लिए, तो हमारा ये गलत हो जाएगा। ओनली दो करेक्ट है तो हमारा आंसर केवल दो। थर्टी सिक्स नंबर देखते हैं। थर्टी सिक्स निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। गरबा, दुर्गा पूजा, कुंभ मेला, नवरोज, इनमें से कितने यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर सूची में शामिल किए गए हैं, ठीक है। करेक्ट आंसर ये सभी, ये सभी क्या हमारे जो अमूर्त सांस्कृतिक धरोहर स्थल में शामिल किए जा चुके हैं। थर्टी सेवन, निम्नलिखित में से किस शास्त्रीय नृत्य को, शास्त्रीय नृत्य शैली को एक हार्य के नाम से भी यहाँ पर जाना जाता है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से थर्टी सेवन का आपको हो जाएगा थर्टी सेवन का यहाँ से आपका ये जो स्टेटमेंट है भरतनाट्यम, ये यहाँ से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक हार जो भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली है भरतनाट्यम, इसकी एक एकल नृत्य शैली है, ठीक है। अगला है थर्टी एट नंबर, विजयनगर वास्तुकला के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना। पहला, इंडो इस्लामिक शैली एक निर्मित, इंडो इस्लामिक शैली में निर्मित ये मंदिर का महल है, ठीक है, शैली में निर्मित ये मंदिर महल है। वो तो हमारा पहला क्या हो जाएगा थर्टी एट का पहला यहाँ से स्टेटमेंट हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो। दूसरा, नक्काशीदार स्तंभ वाला जो आपका कल्याण मंडप है, ये भी आपका करेक्ट है। तीसरा, टेराकोटा और यहाँ पर जो प्रस्तर अलंकरण है, ये भी तीसरा हमारा यहाँ से करेक्ट हो जाए। तो विजयनगर जो वास्तुकला इसके बारे में हमारे तीनों स्टेटमेंट इसके सही बता रहे हैं, ठीक है, तो आंसर हमारा सभी तीन। ओल चिकी निम्नलिखित में से किस भाषा की लिपि है, ठीक है, ये है हमारी जो संथाली है, इनकी भाषा की यहाँ पर ये लिपि है, ठीक है। अगला देखते हैं फोर्टी नंबर, फोर्टी नंबर है बामियान बुद्ध के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट है सभी बामियान बुद्ध की मुद्रा एक जैसी होती है, राइट, तो यहाँ से क्या हो जाएगा फोर्टी का पहला जो स्टेटमेंट है आपका यहाँ से ये गलत हो जाएगा, क्योंकि रोमन वस्त्र विन्यास की दो अलग अलग मुद्राएं के साथ ये प्रतिमाएं गुप्त, ससैनियन, हेलेनिस्टिक जो आपकी कलात्मक शैली है उसके संगम को आपका प्रमुख को दर्शाती हैं, ठीक है, न कि इनके बुद्ध की जो मुद्रा जैसी उनको। पहला गलत हो गया। दूसरा, वे गुप्त सरेसियन हेलेनिस्टिक कलात्मक शैलियों के संगम है, ये मैंने आपको बताया, तो सेकंड आपका करेक्ट है, तो बी हमारे यहाँ से आंसर हो जाएगा। फोर्टी वन, सकल स्थिर पूंजी निर्माण जी एफ सी एफ के संबंध में निम्नलिखित कथनों आपको विचार करना है। करंट का क्वेश्चन है, जी एफ सी एफ एक विशिष्ट आवधिक मशीनरी और बुनियादी अवसंरचना जैसी भौतिक परिसंपत्ति निवल वृद्धि का प्रतिनिधित्व करती है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पहला करेक्ट है, क्योंकि सकल स्थिर पूंजी जिसको जी जी एफ सी एफ बोलते हैं, एक विशिष्ट अवधि के दौरान इसकी अर्थव्यवस्था के भीतर अचल जो संपत्ति है उसमें नए और प्रतिस्थापन जो निवेश है उसके कुल मूल्य का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। इसमें मशीनरी और बुनियादी अवसंरचना जैसी जो भौतिक परिसंपत्तियां हैं वो सभी यहाँ पर शामिल होती हैं, ठीक है। तो आपका ये पहला गलत हो जाएगा यहाँ से। दूसरा जी एफ सी एफ, देखो जी अगर नहीं समझ आ रहा तो मैंने आपको जी एफ सी एफ के बारे में बताया, वो आपको डेफिनेशन याद करना है, ठीक है। ये क्या है, इसमें वृद्धि कम और निवेश के वृद्धि में कम, जी एफ सी एफ में वृद्धि कम निवेश किंतु अधिक यहाँ पर आर्थिक विकास का संकेतक होता है, ठीक है। तो सेकंड यहाँ से स्टेटमेंट हमारा ये भी गलत होता है, क्योंकि जी एफ सी एफ वृद्धि आमतौर पर उच्च निवेश और आर्थिक विकास का संकेत माना जाता है, ठीक है। तो निवेश का नहीं है, निवेश का यहाँ पर कोई मतलब नहीं है, तो हमारा ये गलत हो जाएगा, दोनों गलत है, आंसर हमारा डी। फोर्टी टू, निम्न पर आपको विचार करना है, ठीक है। रेपो दर में वृद्धि, आरक्षित नकदी अनुपात निधि अनुपात में वृद्धि, बैंक दर में कमी, इनमें से कितने रिजर्व बैंक उपयुक्त, भारतीय रिजर्व बैंक में उपयुक्त में से कितने उपायों का उपयोग बढ़ती मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए कर सकता है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से फोर्टी टू का हो जाएगा। इसमें से कौन कौन सा देखो बताते हैं, इसमें से आपका हो जाएगा एक तो एक तो बैंक रेट हो जाएगा, ठीक है, बैंक दर में कमी, एक ये हो गया। दूसरा आपका हो जाएगा नकदी जो आरक्षित निधि अनुपात है, ठीक है, नकदी आरक्षित निधि अनुपात है एक ये, ये और एक बैंक दर, तो दिया दो इसके करेक्ट आंसर हो जाएंगे, दो और तीन ये, ठीक है। सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। किसी देश की बढ़ती जीडीपी उसके नागरिकों के बढ़ते कल्याण का एक निश्चित संकेत होता है, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, 43 का पहला स्टेटमेंट आपका यहाँ से गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो दूसरे शब्दों में अगर सकल घरेलू उत्पाद है उसमें वृद्धि की यह गारंटी नहीं देती है कि सभी नागरिकों को अपने जीवन स्तर में सुधार का अनुभव कर रहे हैं, ठीक है। यह समानता शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल के लिए अन्य सामाजिक सेवाओं की पहुंच के साथ इनका धन का वितरण के कारण भी यहाँ पर कल्याण को निर्धारित कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये गारंटी नहीं देता है, ठीक है। तो हमारा पहला निश्चित संकेत कोई इसके नहीं है, तो गलत हो जाएगा। किसी देश की जीडीपी का वितरण विभिन्न आर्थिक क्षेत्रों में समान रूप से नहीं होता है, ठीक है। सेकंड क्या हो जाएगा, सेकंड आपका यहाँ से सही बता रहा है, राइट। तो हमारा ओनली दो करेक्ट आंसर हमारा बी हो जाएगा यहाँ से 43 का। 44 नंबर क्वेश्चन, 44 है, बाजार में पूर्ण प्रतिस्पर्धा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। प्रत्येक फर्म एक सजातीय उत्पाद का उत्पादन और बिक्री करती है, ठीक है। तो 44 का यहाँ से हमारा पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, फर्मों के लिए बाजार में प्रवेश के साथ साथ बाजार के बाहर निकलना भी निःशुल्क होता है, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा, सेकंड स्टेटमेंट भी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। दोनों बातें हमारी जो बाजार में पूर्ण प्रतिस्पर्धा है उसके बारे में करेक्ट है। सी 45 कोर मुद्रास्फीति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। खाद्य और ऊर्जा की जो कीमतें हैं उसकी गणना, कीमतों की गणना इसकी गणना से बाहर होता है, ठीक है, इसकी गणना से बाहर रखा गया है, ठीक है। तो 45 का क्या हो जाएगा, पहला हमारा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। दूसरा, यह मुख्य रूप से गैर परिवर्तनशीलता, ठीक है, यह गैर परिवर्तनशील वस्तुओं को एवं सेवाओं पर यहाँ पर केंद्रित होती हैं, ठीक है। सेकंड भी आपका करेक्ट होगा। तीसरा, कोर मुद्रास्फीति अल्पकालिक मूल्य में उतार चढ़ाव के प्रति कम उतार चढ़ाव के चढ़ाव के प्रति कम संवेदनशील होती हैं, ठीक है। तो तीसरा क्या होगा, तीसरा भी स्टेटमेंट आपका यहाँ से करेक्ट होगा। तीनों हमारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं कोर मुद्रास्फीति के संदर्भ में, ठीक है। अगला है थर्टी फोर्टी सिक्स, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला, प्राथमिक क्षेत्र में प्राकृतिक संसाधनों के निष्कर्षण एवं कच्चे माल के उत्पादन से संबंधित गतिविधियां यहाँ पर शामिल होती हैं, ठीक है। पहला यहाँ से आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, विनिर्माण गतिविधियां अर्थव्यवस्था के तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ से क्या हो जाएगा, दूसरा आपका यहाँ से गलत हो जाएगा, क्योंकि विनिर्माण गतिविधियां अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र में आती हैं, सेकेंडरी न कि टर्सरी में। चतुर्थक क्षेत्र में सूचना प्रौद्योगिकी अनुसंधान एवं विकास से संबंधित सेवाएं शामिल होती हैं, ठीक है। तीसरा आपका यहाँ से करेक्ट होगा। दो हमारे करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा केवल दो। फोर्टी सेवन नंबर फोर्टी सेवन है, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी मांग पक्ष से अर्थव्यवस्था की एक तस्वीर यहाँ पर प्रदान करता है, ठीक है। तो 47 का क्या हो जाएगा, पहला यहाँ से स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, सकल मूल्य वर्धित जीवीए आपूर्ति पक्ष से अर्थव्यवस्था की एक तस्वीर यहाँ पर क्या है प्रदान करता है, ठीक है। दोनों स्टेटमेंट इसके करेक्ट हमारे जीवीए के बारे में, ठीक है। तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ से 48 है, निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है, पेशा न्याय और यहाँ पे श्रम की प्रकृति हुई, ठीक है। ब्लू कॉलर क्या है, ब्लू कॉलर, राइट, और गोल्ड कॉलर और आपका ग्रीन कॉलर। इसमें से यहाँ से पहला देखते हैं, पहला आपका यहाँ पे जो बोल रहा है ब्लू कॉलर आपका शारीरिक श्रम, ये आपका करेक्ट है। दूसरा गोल्ड कॉलर, ये क्या है, गोल्ड कॉलर पैसे अत्यधिक कुशल और श्रमिक जो है उसको संबोधित करते हैं, ठीक है, तो आपका यहाँ पर ये करेक्ट है। पहला आपका शारीरिक श्रम सही था। तीसरा आपका है ग्रीन कॉलर, ठीक है, ग्रीन कॉलर ये होता है वर्कर उपयोग पहली बार जो उन्नीस सौ छिहत्तर उसमें पैट्रिक हेफनर हैं उनके द्वारा पर किया गया था, ठीक है। ये पेशेवर होते हैं जो अर्थव्यवस्था के पर्यावरण से संबंधित क्षेत्रों में कार्य होते हैं, ठीक है, ना कि अस्पताल से संबंधित, तो ये गलत हो जाएगा। ओनली दो करेक्ट हैं, बी आंसर हो जाएगा। फोर्टी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा बेरोजगारी और मुद्रास्फीति के बीच संबंध को दर्शाता है, ठीक है, करेक्ट आंसर फोर्टी नाइन का हो जाएगा आपका सी, फिलिप्स वक्र, ठीक है, जो ऐसे करके आपका फिलिप्स वक्र बनेगा ये, और आपका जो इस इससे पॉइंट्स ये रहेगा और कुछ ऐसा करके दिखाएगा आपको, ठीक है, ऐसा। तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा, फिलिप्स वक्र का हो जाएगा। फिफ्टी नंबर देखते हैं, निम्नलिखित कथन पर आपको विचार करना है। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में किसी अर्थव्यवस्था की सीमा पार आर्थिक गतिविधि को भी ध्यान में रखा जाता है, ठीक है, तो यहाँ से जो पहला स्टेटमेंट ये करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, किसी अर्थव्यवस्था का निवल घरेलू उत्पाद हमेशा उसी वर्ष के सकल घरेलू उत्पाद से अधिक होता है, ठीक है। सेकंड यहाँ से स्टेटमेंट हमारा जो रहेगा ये गलत होगा, क्योंकि जो हमारा एनडीपी है, ठीक है, एनडीपी मतलब आपका जो निवल घरेलू उत्पाद होता है ये उसी वर्ष के सकल घरेलू उत्पाद से कम नहीं होना चाहिए, हालांकि जो मूल ह्रास है उस तक सोन करने का कोई यहाँ पर विधि इसमें नहीं होती है, तो ये सेकंड वाला आपका यहाँ से गलत होगा, ओनली वन करेक्ट होगा यहाँ से। फिफ्टी वन, नगर वन योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। इसका लक्ष्य पांच वर्षों में देश भर में दो सौ शहरी वन, दो सौ शहरी वन यहाँ पर क्या विकसित करना है, ठीक है, तो पहला आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, पुणे में वार्जिस जो शहरी वन है इसको योजना के तहत यहाँ पर रोल मॉडल बनाया जाता है, ये रोल मॉडल बनाया जाता है, तो सेकंड भी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और देखते हैं, दो तो यहाँ से करेक्ट हो गए, तो यही दो पूछे हैं, ठीक है, तो उनमें से दोनों हमारे करेक्ट हैं, सी हमारा यहाँ से क्या आंसर हो जाएगा इसका। Fifty two number, Indian cooling action plan, ठीक है, आई सी ए पी है, उसके बारे में क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया। इसका लक्ष्य वर्ष दो हज़ार सैंतीस तक, सैंतीस अड़तीस तक शीतलन हेतु ऊर्जा आवश्यकताओं को पच्चीस से चालीस परसेंट तक कम करना है, ठीक है। तो यहाँ से क्या है, फिफ्टी टू का यहाँ से आपका पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, ये आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग और निम्न आय के जो समूह है उसके आवास के लिए शीतलन का प्रभाव, प्रभाव प्रावधान करता है, ठीक है। सेकंड भी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। दोनों बातें हमारी जो इंडियन कूलिंग एक्शन प्लान है इसके बारे में करेक्ट है। फिफ्टी थ्री नंबर, अग्नि तत्व अभियान के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको क्या विचार करना है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट है यहाँ से आपका, यहाँ से पहला, इसे पर्यावरण और वन जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा क्या है लॉन्च किया गया था, ठीक है। तो 53 का यहाँ से जो पहला स्टेटमेंट आपका रहेगा वो गलत हो जाएगा, क्योंकि केंद्रीय ऊर्जा और नवीन नवीकरणीय ऊर्जा उसके मंत्री द्वारा यहाँ पर यह किया गया था, तो पहला गलत हो गया। दूसरा, ये विषय विशेषज्ञों और अधिगम, ठीक है, और अधिगम और अनुभव पर विचार विमर्श करने के लिए एक धारणी भविष्य हेतु समाधान तलाशने के लिए एक मंच प्रदान करता है, राइट। सेकंड आपका यहाँ से करेक्ट है, दो हमारा बी यहाँ से इसका आंसर हो जाएगा।
54 भारतीय पशु कल्याण बोर्ड के संबंध में निम्नलिखित कथन पर आपको विचार करना। इसकी स्थापना पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के तहत यहाँ पर की गई थी, ठीक है। पहला आपका गलत है क्योंकि ये जो इसकी स्थापना पशु कल्याण बोर्ड है भारतीय का, उसके द्वारा उन्नीस सौ बासठ के द्वारा यहाँ पर ये, उन्नीस सौ बासठ में की गई थी और अधिनियम 1960 के तहत, ठीक है। तो ये आपका गलत हो जाएगा। ये सरकार को पशु कल्याण संबंधी विधियों पर परामर्श देता है, ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट है, तो बी हमारे यहाँ से आंसर हो जाएगा। 54 हो गया। 55 हरित कौशल विकास के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट है, ये देश में युवाओं को कौशल कुशल बनाने हेतु पर्यावरण सूचना प्रणाली योजना के तहत एक पहल होती है, ठीक है। तो 55 का यहाँ से पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, ये राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान की जो प्राप्ति है उसमें योगदान की प्राप्ति में सहायता करेगा, राइट। तो सेकेंड स्टेटमेंट भी आपका यहाँ से करेक्ट है क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदान है जो एनडीसी की जो प्राप्ति है उसमें यहाँ पर सहायता प्रदान करेगा। दोनों बातें करेक्ट हैं। 56 नंबर क्वेश्चन, वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो है जो उसके संबंध में क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, ठीक है। देखते हैं इसको। ये पर्यावरण और वन मंत्रालय के अंतर्गत स्थापित एक बहुविषयक संबंधित निकाय है, ठीक है। तो 56 का यहाँ से पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, इसका उद्देश्य देश के संगठित वन्यजीव जो अभ्यारण्य वन्यजीव अपराध है इसको निपटना या इससे निपटना, ठीक है। सेकंड भी यहाँ पर करेक्ट है क्योंकि इसका उद्देश्य जो वन्यजीव हमारे अपराध होते हैं उससे निपटना। इसका मुख्यालय कहाँ पर? इसका मुख्यालय थर्ड स्टेटमेंट में दे देगा, इसका मुख्यालय आपका नई दिल्ली में, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपको, वो भी करेक्ट हो जाएगा। तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में, तीनों बातें आपको याद रखना है, ठीक है। बाकी स्टेटमेंट यहाँ पे दो ही दिए हुए हैं, दोनों करेक्ट हैं। 57 नंबर, ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड निम्नलिखित में से किसका सर्वोत्तम वर्णन करता है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से 57 का हो जाएगा। ये शहतूत सवाल होते हैं उसके अवैध जो व्यापार है उस पर अंकुश लगाने के लिए यहाँ पर ये होता है, ठीक है। तो हमारा 57 का ए यहाँ से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑपरेशन सॉफ्ट गोल्ड के बारे में। 58 number, green rating for integrated habitat assessment के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। इसकी परिकल्पना the energy and resources institute TERI द्वारा यहाँ पर की गई थी। इसे नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के साथ संयुक्त रूप से यहाँ पर विकसित किया गया था, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, 58 का यहाँ से आपका पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, रेटिंग प्रणाली का प्राथमिक उद्देश्य हरित भवनों को डिजाइन करने में सहायता करना होता है, ठीक है। सेकंड भी आपका यहाँ से स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। तीसरा क्या है, 58 का ही तीसरा स्टेटमेंट यहाँ से है, तीसरा नहीं है तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ से इसके करेक्ट हैं 58 के, ठीक है। तो हमारा बी यहाँ से सी यहाँ से इसका आंसर हो गया। 59 निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। निम्नलिखित कथन विचार करना है। रणनीतिक पर्यावरण आकलन एस ई ए अधिक सक्रिय एवं धारणीय है, जबकि पर्यावरण प्रभाव आकलन ई आई ए काफी हद तक प्रिय-, प्रकृ-, प्र-, प्रतिक्रियाशील है, ठीक है। तो यहाँ से पहला आपका स्टेटमेंट रहेगा वो करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, पर्यावरणीय प्रभाव आकलन प्रभाव को कम करने पर बल देता है, जबकि रणनीतिक जो आपका पर्यावरण आकलन है उसके पर्यावरण उद्देश्यों को पूरा करने पर बल देता है, ठीक है। तो सेकंड भी आपका यहाँ से करेक्ट है। दोनों बातें हमारी क्या है 59 की करेक्ट है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा इसका आंसर सी। 60 नंबर, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। दाचीगम, अंसी राष्ट्रीय उद्यान, सुल्तानपुर और आपका नागरहोल कितने सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के उत्तर इसमें स्थित है? एक तो सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला हो गया, उसके नॉर्थ साइड में कौन कौन से स्थित है आपसे ये पूछा है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ से सिक्सटी का हो जाएगा आपका बी, केवल दो, ठीक है। देखो सुल्तानपुर राष्ट्रीय जो उद्यान है ये हरियाणा के गुरुग्राम जिले में स्थित है, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, ये नई दिल्ली से कम से कम यहाँ से फिफ्टी किलोमीटर दूर, ठीक है, और गुरुग्राम से पंद्रह किलोमीटर दूर यहाँ पर स्थित हो जाएगा, ठीक है। तो आपको पहला तो याद रखना है सुल्तानपुर वाला। दूसरा क्या हो गया, दूसरा आपका हो गया दाचीगम। दाचीगम आपका जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। ये कहाँ, जम्मू कश्मीर कहाँ है और आपका हरियाणा कहाँ है, ये दोनों बातें आपको ये दिखा रहा हूँ, दोनों बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। मैंने आपको दोनों बता दिया। उसके बाद नागरहोल, ठीक है, नागरहोल आपका कहाँ है, ये आपका हो जाएगा, देखो नागरहोल राजीव गांधी जो राष्ट्रीय उद्यान है उसके नाम से भी यहाँ पर जाना जाता है, ठीक है। ये उन्नीस सौ पचपन में एक वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था और वर्ष उन्नीस सौ अट्ठासी में इसे राष्ट्रीय उद्यान के रूप में इसे अपग्रेड किया गया टाइगर प्रोजेक्ट के रूप में, ठीक है। ये सैंतीसवां जो टाइगर रिजर्व उसके रूप में भी यहाँ पर ये घोषित किया गया था। ये पश्चिमी घाट में स्थित और नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक हिस्सा है, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है। अगला क्या है, जो अंसी बचा, ठीक है, अंसी, अंसी नागरहोल और सतपुड़ा पर्वतमाला के दक्षिण श्रेणी में स्थित है, ठीक है। तो हमारा ये, ये भी आपका हो जाएगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ से इसका, हमारा आंसर यहाँ से इसका हो जाएगा सतपुड़ा के दक्षिण में हो गया वो, ठीक है। और यहाँ से आपका हो जाएगा, यहाँ से जो आंसर हमारा होगा इसका, देखो यहाँ पे इसका पर्टिकुलर कोई आंसर यहाँ दिया नहीं है, ठीक है, राइट, उसमें ब्लैंक करके को दिया है। मैंने आपको सबकी लोकेशन बता दी, ठीक है, कौन सा कहाँ पर है, तो आपको वो चीज़ याद रखना है, राइट। तो आपके ध्यान में रखना है कौन कौन से कहाँ पर है, ठीक है, क्योंकि इसका पर्टिकुलर इसका आंसर यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, इसमें ब्लैंक दिया हुआ है। तो सारे इसमें जो इसलिए ब्लैंक इसलिए आंसर कर देते हैं क्योंकि जो इसका आंसर डिसाइड नहीं करते, कभी कभी क्वेश्चन सही पूछते हैं, आंसर में कुछ डिस्कस वो डाउट कर देते हैं, राइट। या आंसर में सही होगा तो क्वेश्चन में कुछ गलत पूछ लेगा, बल्कि मैंने आपको लोकेशन यहाँ पे तीनों चारों सबका बता दिया है, ठीक है। तो लोकेशन आपको एक याद रखना है, ठीक है। अगला देखते हैं सिक्सटी वन नंबर क्वेश्चन। निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। किसी स्थल में प्रकृति संरक्षण योग्य एक संरक्षित और न्यूनतम हस्तक्षेप वाला केंद्रीय क्षेत्र होना चाहिए, ठीक है। तो सिक्सटी वन का हमारे यहाँ जो पहला स्टेटमेंट रहेगा आपका ये करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, केंद्रीय क्षेत्र में एक जैविक भौगोलिक जो इकाई होता है वो होना आवश्यक होता है या अनिवार्य होता है, तो सेकंड भी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तीसरा, क्योंकि हमारे जो बायोस्फीयर रिजर्व है उसके मानदंड होते हैं कुछ, ठीक है, उसमें से तीसरा स्टेटमेंट है ये इतना बड़ा होना चाहिए कि सभी पोषी स्तरों का प्रतिनिधित्व करने वाली एक व्यवहार आबादी को बनाए रखा जा सके, राइट। तीसरा स्टेटमेंट भी आपका यहाँ से करेक्ट होगा। तो तीनों बातें हमारी यहाँ से सिक्सटी वन में करेक्ट है, तो सभी तीन इसका आंसर हो जाएगा। सिक्सटी टू नंबर देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि की सूची में आर्द्रभूमि स्थलों का एक रजिस्टर है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा सिक्सटी टू का पहला यहाँ से स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, दूसरा बोला है सर्वाधिक रामसर स्थलों वाला राज्य क्या है? पश्चिम बंगाल है यहाँ पर, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट यहाँ से आपका गलत हो जाएगा क्योंकि तमिलनाडु में चार स्थलों और तेरह अगस्त को यहाँ पर क्या इसमें दर्जा प्राप्त हुआ था, ठीक है। इसको लेकर यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय महत्व को ऐसे आर्द्रभूमि की कुल संख्या चौदह हो गई है जो इसके दर पर उत्तर प्रदेश से आगे निकल गया है, ठीक है। जहाँ ऐसे क्षेत्रों में इसकी संख्या दस है, ठीक है। तो हमारे यहाँ से ये गलत हो जाएगा, तो ओनली वन करेक्ट है, आंसर हमारा केवल एक हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन यहाँ से सिक्सटी थ्री में बोला निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट है राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, इनमें से कितने राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य उपयुक्त में से कितने राज्यों के सीमा साझा करता है, ठीक है, जो आपका चंबल अभ्यारण्य है वो। तो करेक्ट आंसर यहाँ से सिक्सटी थ्री का हो जाएगा आपका केवल तीन, राइट, केवल तीन कौन कौन से, इनमें से आपका हो जाएगा राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ठीक है, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, जो आपका महाराष्ट्र ये आपका इसमें नहीं आएगा, तो केवल तीन हमारे यहाँ से आंसर हो जाएंगे। सिक्सटी फोर निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है, वन्यजीव अभ्यारण्य और आपके राज्य दिए हुए हैं, चिन्नार, गोविंद, पेरियार, ठीक है। इनमें से कितने सही सुमेलित है ये बताना है आपको, ठीक है। पहला क्या है, पहला आपका गलत हो जाएगा। चिन्नार आपका ये है जो केरल के इडुक्की है वहां पर, ना कि हिमाचल में। गोविंद, गोविंद आपका सेकेंड जो सेकंड स्टेटमेंट है ये आपका गलत, क्योंकि गोविंद वन्यजीव अभ्यारण्य या गोविंद पशु विहार जो आपका है ये उत्तराखंड के उत्तरकाशी में है, ठीक है, ना कि उड़ीसा में। पेरियार, पेरियार आपका कहाँ पर है, केरला, ठीक है, तो आपका ये करेक्ट हो जाएगा। तो ओनली वन करेक्ट है, मतलब वन तीन स्टेट में एक करेक्ट है, तो आपका आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। अगला सिक्सटी फाइव निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है, प्रदूषक दिए हैं और यहाँ पे इसके स्रोत दिए हैं, ठीक है। तो देखते हैं इसको, पहला बोला लेड, राइट, लेड में क्या होगा देखते हैं इसको। लेड में उसके जो प्रदूषक होते हैं कौन कौन से होंगे, देखो लेड में आपका होगा कंप्यूटर मॉनिटर ग्लास पैनल जो होता है उसमें उपयोग किया जाने वाला, राइट, तो आपका यहाँ से पहला ये करेक्ट हो जाएगा। दूसरा कैडमियम, कैडमियम क्या होता है, कैडमियम आपका चिप जो आपके इंफ्रारेड डिटेक्टर होते हैं उसमें सेमीकंडक्टर चिप होते हैं उसको लेकर, ठीक है। पारा, पारा आपको हो जाएगा यहाँ से। देखो पारा अनुमान लगाया गया था कि पारे की वर्ष जो वैश्विक खपत है बाईस परसेंट विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में से उपयोग किया जाता है, ठीक है। पारे का उपयोग थर्मोस्टेट सेंसर जो होता है उसके लिए यहाँ पर करते हैं, ठीक है। तो हमारा ये करेक्ट हो जाएगा, तीनों करेक्ट आंसर हमारा सी सिक्सटी फाइव का करेक्ट हो जाएगा। आर्द्रभूमि विनियमन, आर्द्रभूमि संरक्षण प्रबंधन जो होती है दो हज़ार सत्रह, उसके बारे में आपको इसमें विचार करना है। देखते हैं क्या है आर्द्रभूमि विनिमय, आर्द्रभूमि संरक्षण प्रबंधन नियम दो हज़ार सत्रह। ये नियम, ये जो नियम है आर्द्रभूमि प्रबंधन को विकेंद्रीकरण करते हैं, ठीक है, और राज्य जो आपके आर्द्रभूमि है इसको प्राधिकरण के गठन के यहाँ पर प्रावधान करते हैं, ठीक है। तो पहला यहाँ से क्या हो जाएगा, ये फर्स्ट स्टेटमेंट आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, दूसरा यहाँ से स्टेटमेंट है ये प्रावधान केंद्र सरकार और राज्य सरकार और केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासन द्वारा सूचित आर्द्रभूमि पर यहाँ पर लागू होते हैं। दोनों बातें इसकी करेक्ट है, हमारा आंसर सी हो जाएगा। स्टॉकहोम जो कन्वेंशन है उसके संदर्भ में आपको विचार करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये मानव स्वास्थ्य और पर्यावरण को लगातार कार्बनिक प्रदूषण को बचाने के लिए एक वैश्विक संधि है, ठीक है, या वैश्विक पहल है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसका पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, भारत ने वर्ष दो हज़ार छह में स्टॉकहोम कन्वेंशन की जो अनुसमर्थित यहाँ पर इसको किया था, राइट, सेकंड भी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। दोनों बातें इसकी करेक्ट हैं।
सिक्सटी एट नंबर, तिरछी मुद्रास्फीति के संबंध में सर्वोत्तम इसका जो पद है, सर्वोत्तम पद इसको कौन सा संदर्भित करता है, मतलब तिरछी मुद्रास्फीति को सर्वोत्तम रूप से कौन सा सही इनमें से स्टेटमेंट बताता है, ठीक है। करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा इसका, ऐसी स्थिति जब वस्तुओं एवं छोटे जो समूह उसमें संबंधित समय समय पर कीमतों में वृद्धि होती है तो क्या है, ये आपकी तिरछी मुद्रास्फीति उसको संदर्भित करती है, ठीक है। सिक्सटी नाइन नंबर, सकल घरेलू उत्पाद अपस्फीति कारक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। इसमें देश के उत्पादित सभी वस्तुओं एवं सेवाओं को शामिल यहाँ पर किया गया है, राइट। तो पहला यहाँ से स्टेटमेंट क्या हो जाएगा आपका, पहला स्टेटमेंट यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, ये यदि सकल घरेलू उत्पाद अपस्फीति कारक है, इसके एक के बराबर है, या तो इसका अर्थ है कि मूल्य स्तर में कोई परिवर्तन नहीं होगा, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट हमारे जो सकल घरेलू उत्पाद अपस्फीति कारक के संबंध में करेक्ट हैं। सी सिक्सटी वन नंबर, कौन सा नंबर था ये, सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन था, ठीक है, सिक्सटी नाइन था। सेवेंटी नंबर देखते हैं, सेवेंटी नंबर है, किसी अर्थव्यवस्था में बाजारों के प्रकार के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट क्या है, देखो पहला स्टेटमेंट यहाँ से बोला एकाधिकार ऐसा बाजार है जिसमें एक क्रेता पूरे बाजार में हावी हो जाता है, ठीक है, और जिसे विकल्प की यहाँ पर कमी हो जाती है, राइट। तो पहला यहाँ से स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, अल्पाधिकार ऐसा बाजार होता है जिसमें छोटी संख्या में बड़ी कंपनियां बाजार पर हावी होती हैं जो प्राय इन्हें परस्पर निर्भर बनाती हैं, राइट। सेकंड स्टेटमेंट भी आपका करेक्ट होगा। दोनों बातें हमारी क्या है जो अर्थव्यवस्था में बाजार की प्रकृति उसके संबंध को यहाँ पर सही दर्शाती हैं, ठीक है। सेवेंटी वन नंबर, किसी अर्थव्यवस्था में क्रय शक्ति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। क्रय शक्ति समता जो पीपीपी सिद्धांत है इसके अनुसार समान वस्तुओं को साझा और व्यक्त करने पर इनका समान कीमत में विक्रय करना चाहिए, ठीक है। तो सेवेंटी वन का यहाँ से आपका पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दूसरा, अति मुद्रास्फीति अनुभव करने वाले देश की क्रय शक्ति में वृद्धि होने की संभावना होती है, ठीक है। सेकंड में आपका यहाँ से गलत होगा क्योंकि अति मुद्रास्फीति किसी देश की मूल्य को कम और कम कर देता है, ठीक है, जिससे क्या है क्रय शक्ति में अत्यधिक कमी आती है, ठीक है, वृद्धि यहाँ पर नहीं होती है। वास्तविक आय कीमतों में परिवर्तन प्रभावित रहता है, ठीक है। तीसरा भी गलत है क्योंकि वास्तविक आय में कीमतों का परिवर्तन आमतौर पर मुद्रास्फीति सूचकांक के जो माध्यम है उससे सुनिश्चित किया जाता है, ठीक है। कीमतों में जो परिवर्तन है विशेष रूप से मुद्रास्फीति के जो व्यक्ति हैं उनमें देश या क्रय शक्ति में महत्वपूर्ण प्रभाव डाल सकता है, ठीक है। दोनों हमारे स्टेटमेंट यहाँ से नीचे गलत हैं, पहला सिर्फ करेक्ट था तो ए यहाँ से इसका आंसर हो गया। सेवेंटी टू, आर्थिक समृद्धि, ठीक है, इससे क्वेश्चन मेंस में पूछा जाता है आर्थिक समृद्धि से। आर्थिक समृद्धि और विकास के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। आर्थिक समृद्धि मुख्य रूप से समय मुख्य रूप से समय के साथ साथ देश के सकल उत्पाद जीडीपी की वृद्धि से मापा जाता है, ठीक है। तो 72 का यहाँ से क्या पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, आर्थिक विकास में जीवन स्तर में सुधार, निर्धनता में कमी और आय का अधिक न्यायसंगत वितरण शामिल होता है, ठीक है। सेकंड स्टेटमेंट आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तीसरा, उच्च आर्थिक समृद्धि से आर्थिक विकास में वृद्धि सुनिश्चित होती है, ठीक है। तीसरा गलत है क्योंकि आर्थिक समृद्धि और विकास के बीच संबंध जटिल है और धन वितरण सामाजिक जो नीति है उसकी प्रभावशीलता सहित अन्य महत्वपूर्ण कारक की भूमिका निभाते हैं। तो तीसरा यहाँ से गलत हो जाएगा। तो दो हमारे यहाँ से स्टेटमेंट करेक्ट होंगे।
यहाँ सेवेंटी थ्री है, इनमें से उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, थोक मूल्य सूचकांक और उत्पादक मूल्य सूचकांक इनमें से कितने भारतीय राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय द्वारा यहाँ पर एनएसओ द्वारा जारी किए जाते हैं, ठीक है। तो देखो एक तो आपका यहाँ से उत्पादक मूल्य सूचकांक है, ठीक है, ये क्या है, एनएसओ द्वारा जारी नहीं किया था, ये आपका पीपीआई के द्वारा जारी किया था, ठीक है। जो पीपीआई राष्ट्रीय जो सांख्यिकी कार्यालय है उसके द्वारा ये आमतौर पर एजेंसी के द्वारा ये जारी करते हैं, तो हमारा गलत हो गया। थोक मूल्य सूचकांक क्या होगा, ठोस मूल्य सूचकांक जब डब्ल्यूपीआई जो है ये वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत यहाँ पर ये डीपीआईआईटी के द्वारा यहाँ पर जारी किया जाए, ठीक है। जो पहला आपका था ये करेक्ट होगा, राइट, पहला वाला जो आपका सीपीआई था ये करेक्ट, तो ओनली वन से आंसर हो जाएगा। सेवेंटी फोर, भारत के सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी की गणना के आधार पर वर्ष कौन सा है इसका, ठीक है, करेक्ट आंसर सेवेंटी फोर का आपको हो जाएगा वर्ष दो हज़ार ग्यारह बारह। सेवेंटी फाइव, निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। संसद सदस्यों को संसद के उसकी समितियों के उनके द्वारा कही गई किसी भी बात को उसके द्वारा दिए गए किसी मत के लिए वैधानिक कार्रवाई में छूट प्राप्त होती है, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, सेवेंटी फाइव का पहला स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, लोकसभा में प्रक्रिया और कार्य संचालन के लिए नियम राष्ट्रपति की संसदीय परिचर्चा में अपमानजनक या असंसदीय शब्दों का उपयोग करने पर कार्रवाई करने का अधिकार प्रदान करते हैं, ठीक है। सेकंड यहाँ से स्टेटमेंट क्या होगा, सेकंड आपका गलत है, क्योंकि लोकसभा में प्रक्रिया कार्य संचालन के नियम को अध्यक्ष को अध्यक्ष को व्यवस्था बनाए रखने के लिए संसदीय कार्रवाई में मर्यादा सुनिश्चित करने के लिए यहाँ पर उचित कार्रवाई को प्रदान देता है, मतलब उसको प्रदान करता है। तो लोकसभा में जो इसका अध्यक्ष है उसको बनाने के लिए, ठीक है, तो ये हमारा ये गलत हो जाएगा। ओनली वन करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा सेवेंटी फाइव का ए। सेवेंटी सिक्स नंबर, कभी कभी चर्चा में रहने वाली फॉल बैक जो आपका लाइबिलिटी है इसके बारे में अवधारणा संबंधित है किससे, करेक्ट आंसर सेवेंटी सिक्स का हो जाएगा ई कॉमर्स नियम, ठीक है, ई कॉमर्स नियम यहाँ से इसके करेक्ट आंसर, क्योंकि फॉल बैक लाइबिलिटी जो आपका उद्देश्य होता है ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म उत्पाद के वितरण को दोषपूर्ण उत्पाद उसकी बिक्री के विक्रेताओं को लापरवाही या दोषपूर्ण कार्य से उत्तरदायी बनाना। सेवेंटी सेवन, यहाँ पर कथन एक दे रखा है, कथन एक और कथन दो। कथन एक में है सिंचाई की ड्रिप विधि द्वारा पाइप और फुहारों के नेटवर्क से माध्यम से सीधे फसल को जड़ की आपूर्ति के यहाँ पर की जाती है, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, पहला स्टेटमेंट आपका ये। दूसरा दूसरा स्टेटमेंट है ये जड़ों और पो, जल पोषक तत्वों के अपक्षालन को कम करता है, ठीक है। तो क्या है, पहला स्टेटमेंट हमारे करेक्ट है, दूसरा भी करेक्ट है, लेकिन क्या है इसकी व्याख्या नहीं कर रहा है। वहाँ पे देखो किसकी बात कर रहा था, ये जो पाइप है, पाइप के द्वारा यहाँ पर जलों को पहुँचाना, ठीक है, इनकी जड़ों तक पहुँचाना, उसकी बात कर रहा था। यहाँ पर जल पोषक तत्वों की बात कर रहा है, ठीक है। तो बातें दोनों सही, लेकिन इसकी व्याख्या नहीं कर रहा है, तो हमारा बी यहाँ से इसका आंसर हो जाएगा। सेवेंटी एट, अफ्रीका की निम्नलिखित में से कौन सी नदी भूमध्य सागर में गिरती है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से सेवेंटी एट का हो जाएगा आपका डी, नील नदी, ठीक है, नील नदी इसका यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नील नदी की दो प्रमुख सहायक नदियाँ हैं, व्हाइट नदी, व्हाइट नील और ब्लू नील, ठीक है।
सेवेंटी नाइन नंबर, उत्तर अटलांटिक संधि संगठन नाटो के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। देखते हैं इसको। यहाँ से पहला स्टेटमेंट है, ये राजनीतिक एवं सैन्य गठबंधन जिसे सोवियत संघ के विरुद्ध सामूहिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए यहाँ पर ये बनाया गया था, राइट। तो पहला स्टेटमेंट हमारा यहाँ से सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन का ये बोल रहा है, राइट। तो हमारा क्या हो जाएगा, पहले यहाँ से आपका करेक्ट होगा। दूसरा, भारत के नाटो संगठन या नाटो गठन के तुरंत बाद उसके साथ अपनी रा-, पहली राजनीतिक वार्ता यहाँ पर की थी, राइट। सेकंड क्या होगा, सेकंड स्टेटमेंट यहाँ से आपका, अ, ये गलत होगा, क्योंकि नाटो के साथ भारत की वार्ता जो देश है उसके बीच इसको बढ़ाने और राज्य क्षेत्र है उससे परे अंतर्राष्ट्रीय जो सुरक्षा है उसको बढ़ाने के लिए भू रणनीतिक जो स्थिति है उसकी परिकल्पना की थी, ठीक है, ना कि इसका तुरंत बाद अपनी राजनीतिक वार्ता की थी। उत्तरी अमेरिका केवल संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और मैक्सिको नाटो के सदस्य हैं, ठीक है। तीसरा आपका यहाँ से गलत होगा, क्योंकि उत्तरी अमेरिका में या संयुक्त अमेरिका में कनाडा नाटो के सदस्य है, जबकि अब मैक्सिको इस गठन, गठबंधन का सदस्य नहीं होगा। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क सिटी संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। चौथा आपका गलत है, क्योंकि इसका जो, उम, हेडक्वार्टर है गठबंधन केंद्रीय समन्वय निर्णय लेने के लिए कोई संस्था के रूप में काम करेगा, ठीक है। तो इससे कोई यहाँ पर हेडक्वार्टर नहीं दिखाया है। और इसका जो हेडक्वार्टर है यहाँ पर हेडक्वार्टर इसका ना-, नाटो का, अ, ब्रुसेल्स बेल्जियम में स्थित है, ना कि यूएसए में, ठीक है। तो हमारा क्या हो जाएगा, ये तीनों गलत है, नीचे का ऊपर आपका करेक्ट होगा पहला वाला, सिर्फ पहला करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, केवल एक, सेवेंटी नाइन का ए, ठीक है। अगला देखते हैं एट्टी नंबर क्वेश्चन। यहाँ से अस्सी नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण एनआईए के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। पहला, ये एक गैर सामाजिक निकाय जिसका कार्य भारत के संप्रभुता, सुरक्षा, अखंडता को प्रभावित करने के लिए अपराधों की जांच करना होता है, राइट। पहला आपका गलत हो, क्योंकि राष्ट्रीय अन्वेषण जो अधिकरण है ये अधिनियम दो हज़ार आठ के तहत स्थापित एक सांविधिक निकाय है, ठीक है, ये तो सही है। ये एक विधिक ढांचे के तहत कार्य करता है, इसे भारत की संप्रभुता, सुरक्षा और अखंडता को प्रभावित करने वाले जो आतंकवाद अपराध हैं उसकी जांच पर अंकुश लगाना, ठीक है, ना कि इनकी ये अपराधों की जांच करना, ठीक है। सेकंड नंबर क्या है इसका स्टेटमेंट, सेकंड नंबर है यहाँ से स्टेटमेंट इसका, ये अंतर्राष्ट्रीय समझौते के संबंध में बनाई गई सांविधिक विधियों के अंतर्गत अपराधों की जांच नहीं करता है, ठीक है। सेकंड बात आपकी गलत है, क्योंकि इसकी आतंकी जो कृत्य हथियार हैं उसमें ड्रग्स, नकली भारतीय मुद्रा, तस्करी, सीमा पार घुसपैठ, घुसपैठ, इसकी यहाँ पर संबंधित यहाँ पर शामिल होते हैं इसमें, ठीक है। तो ये गलत हो जाएगा आपका, ठीक है, दोनों गलत होगा, पहला भी दूसरा भी। तीसरा, एनआईए के संचालन क्षेत्र संपूर्ण भारत और देश के बाहर रहने वाले भारतीय नागरिकों तक विस्तृत है। तीसरा आपका सिर्फ करेक्ट है, तो ओनली एक करेक्ट है तीनों में, तो हमारा ए यहाँ से इसका आंसर हो जाएगा। इक्यासी, किसान ऋण पोर्टल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य करता है जो कृषि ऋण पर कृषक संबंधित आंकड़ों का व्यापक दृश्य यहाँ पर प्रस्तुत करता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, इक्यासी का यहाँ से हमारा पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, ये किसान क्रेडिट योजना जो है कार्ड योजना, इसका एक हिस्सा नहीं है, ये एक स्वतंत्र पहल है, ठीक है। सेकंड आपका आंसर गलत, क्योंकि भारत सरकार ने कृषि क्षेत्र में क्रांति लाने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड की योजना के हिस्से के रूप में किसान ऋण पोर्टल लॉन्च किया है, तो ये गलत हो जाएगा। ओनली वन करेक्ट है, ये हमारा आंसर हो गया। 82 सुप्राथर्मल जो आपका एंड एनर्जेटिक पार्टिकुलर स्पेक्ट्रोमीटर के संबंध में निम्नलिखित कथन पर आपको विचार करना है। ये भारत के आदित्य एल वन अंतरिक्ष यान की एक उप प्रणाली है, ठीक है। तो 82 का यहाँ से पहला करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, इसे सूर्य के भीतर प्रक्रियाओं द्वारा उत्पन्न तेज तेज गति से अवशोषित जो अवशोषित कण है उसके मापने के लिए यहाँ पर डिजाइन किया गया था, ठीक है। सेकंड भी आपका यहाँ से करेक्ट होगा। तीसरा, ये वैज्ञानिकों को पृथ्वी के चारों ओर सौर कण व्यवहार विश्लेषण करने में सहायता प्रदान करेगा, ठीक है। तीसरा भी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। तीनों बातें हमारे 82 का करेक्ट है, तो सी यहाँ से इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। 83 नंबर क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा ऑपरेशन सजग संचालित किया गया था किसके लिए, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से 83 का हो जाएगा आपका राष्ट्रीय भारतीय तट रक्षक के द्वारा यहाँ पर ये ऑपरेशन सजग संचालित किया गया था। अगला है विद्या समीक्षा केंद्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। ये नेशनल डिजिटल एजुकेशन आर्किटेक्चर के तहत यहाँ पर डेटा कोष है, ठीक है। तो पहला यहाँ से क्या स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा, ये केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा संचालित विभिन्न शैक्षिक योजनाओं से डेटा एकत्र करेगा, ठीक है। सेकंड क्या हो जाएगा, सेकंड यहाँ से स्टेटमेंट आपका करेक्ट हो जाएगा। तीसरा, इसे राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र और केंद्र द्वारा प्रबंधित किया गया और 2020 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के साथ संरेखित किया गया, ठीक है। तीसरा क्या होगा, तीसरा आपका गलत होगा, क्योंकि वर्तमान में एक केंद्रीय जो केंद्र प्रबंधन जो आपका योजना है उसके द्वारा किया गया था, ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर पर यहाँ पर काम करता है, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर ये तीसरा स्टेटमेंट गलत होगा, राइट। तीसरा गलत होगा तो हमारे दो यहाँ से स्टेटमेंट करेक्ट होंगे। 85 निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है, ठीक है। लोक नृत्य आपके राज्य, जट जटिन, दुमहल, आपका अलकब, ठीक है। इनमें से देखो कौन कौन से मैच कर मैं दिखाता हूँ। जो आपका पहला है, पहला स्टेटमेंट ये आपका सही सम्मिलित है, ठीक है, ये बिहार। दूसरा दुमहल, ठीक है, दुमहल ये आपका यहाँ से गलत हो जाएगा, क्योंकि दुमहल नर्तक चमकीले रंग के वस्त्र पहनते हैं जो नर्तक को अधिक आकर्षक यहाँ पर बनाते हैं, ठीक है। ये कश्मीर का एक लोक पर लोक नृत्य माना जाएगा, तो आपका ये गलत हो जाएगा। अलकप, ठीक है, अलकप क्या है, ये पश्चिम बंगाल बोल रहा है, राइट। तीसरा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। अलकप नृत्य ये और संगीत का मिश्रण होता है, इसे बंगाल के जो नाटकीय क्षेत्र है उससे यहाँ पे मनाते हैं, तो ये करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और क्या है हमारा सेकंड स्टेटमेंट यहाँ से आपका गलत था, तो सेकंड हमारा यहाँ से इसको हटा दो, ओनली दो करेक्ट हैं, बी। 86 छऊ नृत्य के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। ढोल, नगाड़ा और सहनाई जैसे संगीत वाद्य यंत्रों का उपयोग यहाँ पर किया जाता है, राइट। तो क्या हो जाएगा पहला स्टेटमेंट यहाँ से आपका पहला स्टेटमेंट यहाँ से पहला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दूसरा, सा सरायकेला पश्चिम बंगाल के पारंपरिक छऊ नृत्य हैं, ठीक है। सेकंड आपका यहाँ से गलत होगा, क्योंकि छऊ नृत्य उसके प्रदर्शन के स्थान पर आधार पर तीन भागों में वर्गीकृत किया गया है, उड़ीसा के मयूरभंज छऊ, झारखंड के सरायकेला और छऊ बंगाल के पुरुलिया छऊ, ठीक है। तो ये हमारे यहाँ से गलत हो जाएगा सेकंड। तीसरा, छऊ जो है मयूरभंज छऊ नृत्यक में रंगीन मुखौटे पहनते हैं, ठीक है। तीसरा क्या है, गलत है, क्योंकि झारखंड बंगाल के जो कलाकार हैं ये अद्भुत मुखौटे पहनते हैं, ना कि ये जो रंगीन मुखौटे वो, ठीक है। तो हमारा दो गलत है, तो हमारा सिर्फ पहला स्टेटमेंट यहाँ से हमारा करेक्ट होगा एट्टी सिक्स में, ओनली वन, तो ए हमारे यहाँ से आंसर हो जाएगा। एट्टी सेवन का, निम्नलिखित में से किस स्थान पर उच्च पुरा पाषाण, मध्य पाषाण और ताम पाषाण युग से संबंधित शैल चित्र यहाँ पर मौजूद है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से हमारा हो जाएगा एट्टी सेवन का बी, भीमबेटका गुफा, बी यहाँ से इसका करेक्ट आंसर, क्योंकि भीमबेटका में शैलाश्रय मध्य प्रदेश राज्य के जो मध्य भारतीय पठार है उसके दक्षिणी तट पर विंध्य पर्वत की तलहटी क्षेत्र में स्थित है। वज्रपाणि, मंजूश्री और पद्मपाणि नामक बोधिसत्व चित्रांकन निम्नलिखित में से किन गुफाओं में मौजूद है? करेक्ट आंसर यहाँ से एट्टी एट का हो जाएगा आपका ए, अजंता की गुफाएं, ठीक है, ये यहाँ से इसका करेक्ट आंसर। एट्टी नाइन, अब्दुल हसन, उस्ताद मंसूर और बिसन दास निम्नलिखित में से किस शासक के दरबार चित्रकार थे? काफी इंपॉर्टेंट है, पूछ भी चुका कई बार कुछ एग्जाम में, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से हमारा एट्टी नाइन का हो जाएगा आपका ए, जहांगीर, ठीक है। जहांगीर को लेकर 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। नाइनटी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों पर आपको विचार करना है, लोकगीत और आपके नृत्य राज्य हैं, ठीक है। लोकगीत यहाँ पर दे रहा है और आपके राज्य दे रहा है यहाँ पे, मांडो, टप्पा, पड़िहारी, राइट, इनमें से कितने युग्म आपके करेक्ट है ये बताना है, ठीक है। देखो पहला यहाँ से स्टेटमेंट है ये आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ये आपका गोवा मांडो। दूसरा टप्पा, ठीक है, टप्पा आपका जो हो जाएगा यहाँ से, ये तबला ढोलक जो होता है उसके रूप में यहाँ पर प्रयुक्त करते हैं, राइट। तो सेकंड भी आपका यहाँ सेकंड यहाँ से आपका गलत होगा, ये उत्तर प्रदेश यहाँ पे इसका नहीं होगा, ये यहाँ से हो जाएगा पंजाब में पड़िहारी, ठीक है। तीसरा, तीसरा आपका करेक्ट है, पड़िहारी आपका राजस्थान की जो महिलाएं उनके द्वारा यहाँ पर किया जाता है, तो यहाँ पर हमारा जो तीसरा स्टेटमेंट है ये करेक्ट होगा, दो करेक्ट है, आंसर आंसर हो जाएगा बी। नाइन्टी वन नंबर, पनामा नहर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, ठीक है। पनामा नहर के पहला ये कोलंबिया के बोगोटा शहर में स्थित है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, पहला यहाँ से स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, राइट, क्योंकि पनामा नहर जो मध्य अमेरिका में स्थित है ये स्वतंत्र देश है, तो आपका ये गलत हो जाएगा। ये प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ता है, ठीक है। तो बी हमारा यहाँ से इसका आंसर हो जाएगा, केवल दो सही है। नाइन्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा जल निकाय बाल्टिक सागर महासागर के मुहाना को साझा करते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहाँ से 92 का आपको हो जाएगा बोथनिया की खाड़ी और फिनलैंड की खाड़ी, ठीक है। तो ये इसके जो हो जाएगा हमारा इसका आंसर हो जाएगा, जो जल निकाय बाल्टिक मुहाने से साझा करता है इसका बोथनिया की खाड़ी और आपका फिनलैंड की खाड़ी से। 93 नंबर, जल डमरू मत दिए हुए हैं और आपके स्थान दिए हुए हैं, ठीक है। डेविस जल डमरू मत, राइट, तो ये क्या हो जाएगा डेविस का, डेविस का यहाँ से आपका हो जाएगा ग्रीनलैंड और कनाडा के मध्य स्थल में, ठीक है। डेनमार्क जलमंडल ये ग्रीनलैंड और आइसलैंड के मध्य स्थित है, राइट। सेकंड भी स्टेटमेंट आपका यहाँ से करेक्ट है। तीसरा जिब्राल्टर अटलांटिक और भूमध्य, जो तीनों स्टेटमेंट हमारे इसके करेक्ट हैं। 94 नंबर, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। ये उत्तरी अटलांटिक महासागर में नॉर्वेजियन धारा और पूर्वी ग्रीनलैंड की धारा से विभाजित करता है, राइट। तो यहाँ से 94 का हमारा पहला स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि ये दो धाराओं में विभाजित होती है, एक स्कैंडिनेविया, दूसरा आपका ये जो नॉर्वेजियन नॉर्वेजियन की धारा है उसके नाम से यहाँ पर इसको दिया गया है, ठीक है। देखो दूसरी जो है दक्षिण की प्रवाहित होती है, इसमें उत्तरी अफ्रीका की जो तट है उसकी किनारे धारा में यहाँ पर विलीन हो जाती है ये, ठीक है। तो पहला यहाँ से आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। इस गर्म धारा का उत्तर पश्चिम यूरोप के तटीय क्षेत्रों में जलवायु का सकारात्मक प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो ये आपका स्टेटमेंट करेक्ट, क्योंकि यहाँ पर उत्तरी अटलांटिक प्रवाह जो है अटलांटिक में एक सतही महासागर धारा जो फाउंडलैंड और जो ग्रैंड बैंक है उसके पूर्व में दक्षिण पश्चिम यूरोप की ओर यहाँ पर प्रभावित होती है। सेकंड आपका करेक्ट हो जाएगा, तो ओनली बी करेक्ट है यहाँ से। 95 फरो द्वीप के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है कि किस महासागर में स्थित है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से 95 का हो जाएगा आपका अटलांटिक महासागर, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फरो द्वीप अटलांटिक महासागर का एक द्वीप समूह जो डेनमार्क के किंगडम के अंतर्गत स्वशासित स्वायत्त क्षेत्र है, ठीक है। 96 नंबर, निम्नलिखित महासागरीय धाराओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। ब्राजील धारा, लेब्राडोर धारा, बेंगुला धारा और आपके अंगोला धारा। लास्ट वाले पेपर में मैंने कराया था ये क्वेश्चन, ठीक है, इस टाइप का। उपयुक्त महासागरीय धारा में से कितनी दक्षिण अटलांटिक महासागर के संबंधित हैं, ठीक है, दक्षिण अटलांटिक महासागर से, राइट। करेक्ट आंसर यहाँ से हमारा 96 का हो जाएगा आपका। एक तो देखो दक्षिण अटलांटिक महासागर से जुड़ी हुई है आपकी ब्राजील धारा, ठीक है, ये मैं दूसरे कलर से दिखा देता हूँ, ब्राजील धारा, एक तो ये करेक्ट हो गया, राइट। लेब्राडोर धारा होती है, ये आपकी दक्षिण अटलांटिक का हिस्सा नहीं आएगी, ठीक है। बेंगुला धारा, बेंगुला धारा ये आपकी दक्षिण अटलांटिक महासागर से जुड़ी हुई है, ठीक है। अंगोला धारा, अंगोला धारा ये दक्षिण अटलांटिक सागर से जो महासागर से जुड़ी हुई है ये भी, ठीक है। तो आपकी कौन सी नहीं, लेब्राडोर धारा नहीं, तो तीन हमारे यहाँ से इसके करेक्ट हो जाएंगे। तो तीनों देखो इंपॉर्टेंट है, आप क्या लिखना है, जो आपको ये ऐसे करके नोट बनाना है, जैसे कि दक्षिण अटलांटिक से संबंधित धारा है, ठीक है, कौन सी है ये, और जो नहीं है उसको बड़ा बड़ा सा आपको दिखा देना कि ये नहीं है, ठीक है, हाईलाइट करके, तो आपको अच्छे से माइंड में ये बने रहेगी कौन कौन सा है कौन सा नहीं है, एक्स्ट्रा याद करने का जरूरत आपको नहीं पड़ेगा यहाँ। 97 यहाँ से ड्रैग पैसेज निम्नलिखित में से किस महासागर को जोड़ता है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से जो 97 है इसका आंसर हो जाएगा आपका अटलांटिक अटलांटिक और प्रशांत महासागर, सी यहाँ से इसका क्या है आंसर हो जाएगा, ड्रैग पैसेज किस महासागर से जोड़ता है इसको। बरमूडा ट्रायंगल जो है उसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। बरमूडा ट्रायंगल दक्षिण अटलांटिक महासागर के पूर्वी भाग, ठीक है, पूर्वी भाग में स्पष्ट रूप से प्रवासी क्षेत्र होता है, राइट। तो यहाँ से पहला स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि बरमूडा ट्रायंगल उत्तरी अमेरिका से दूर उत्तरी अटलांटिक महासागर का भाग है, जिसे 50 से अधिक जहाज यहाँ पर जो 20 से अधिक जहाज रहस्यमय तरीके से गायब हो गए थे, इस वजह से क्या न्यूज़ में था, ठीक है। तो हमारा पहला गलत हो जाएगा यहाँ से। दूसरा, बरमूडा ट्रायंगल जहाज़ों के विमानों के गायब होने की विख्यात है, ये मैंने आपको बताया, तो ये करेक्ट है। सेकंड आपका करेक्ट है, बी यहाँ से आंसर हो जाएगा इसका। 99 निम्नलिखित में से कौन सा अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग है, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ से 99 का हो जाएगा आपका प्यूट्रो, प्यूर्टो रिको जो आपका गर्त है ये सबसे गहरा अटलांटिक महासागर का भाग है, ठीक है। जो अटलांटिक महासागर का प्यूर्टो रिको है, उत्तर में स्थित प्यूर्टो रिको गर्त अटलांटिक महासागर का सबसे गहरा भाग है। इसकी अधिकतम गहराई जो है लगभग तिरासी सौ छिहत्तर, ठीक है, eighty three seventy six metre, लगभग कितना सत्ताईस हज़ार चार सौ, मतलब सत्ताईस हज़ार पाँच सौ लगभग में फीट मान सकते हो इसको, इतनी फीट गहराई पर है, ठीक है। ये यहाँ से इसका आंसर हो जाएगा। हंड्रेड और लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित अटलांटिक महासागर बेसिनों को उत्तर से दक्षिण की ओर यहाँ पर आपको व्यवस्थित करना है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ से हो जाएगा हंड्रेड का ए। एक तो Cape Verde basin, Angola basin, आपका अगलुहास बेसिन, तो तीन हमारे यहाँ से इसके ए है करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो इस टाइप से देखो जो आपका जो नौ नंबर पेपर था, ठीक है, मेंटरशिप का नौ नंबर पेपर था, वो मैंने आपको कवर करा दिया। अभी एक दो दिन बाद मैं दस नंबर पेपर भी करा दूंगा, ठीक है, ग्यारह जैसे जो MENTORSHIP TEST चलते रहेंगे मैं आपको यहाँ पर कवर कराता रहूँगा, ठीक है। कोई डाउट रहता है नीचे कमेंट में या आप Telegram चैनल में पूछ सकते हो, राइट। तो मैं आपको अपडेट दे देता हूँ कब कब टेस्ट कराना होता है, तो Telegram चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। देखो Telegram में क्या है, जितना भी न्यूज़ रहता है करंट का वो मैं डेली का डेली आपका हाईलाइटेड करके न्यूज़ वहाँ पर आपको डाल देता हूँ, तो वहाँ पर आप जुड़ सकते हैं Telegram चैनल पर भी, ठीक है। All the best, thank you.